गाईज आज आज हमारे पास काफी जादा amazing product है जो कि यह फोर्स की newly launched अर्बेनिया अर्बेनिया में आपको 3 variants देखने को मिलते हैं जिन में से एक आता है इसका short wheelbase variant उसके बाद आता है mid wheelbase variant और last में आता है long wheelbase variant अभी जो हमारे पास variant है इसका हो है इसका mid wheelbase variant और force ने से काफी ज़्यादा premium design भी दिया है और साथिसत अगर बात करें comfort और safety की तो वहाँ पे भी force ने इस बार focus किया है आपको यह जो हमारे पास mid wheelbase variant है इसमें आपको 13 seating मिलती है excluding driver ड्राइवर को अगर हम count कर लेते हैं तो total इसमें 14 लोग बैठ सकते हैं और wheelbase देख सकते हैं इसका काफी ज़्यादा बड़ा wheelbase में आपको यहाँ पे मिल जाता है इससे उपर आपको एक long wheelbase version भी आता है वो आपको 17 seating configuration के साथ आता है आपको इस engine कौन सा मिलता है इसमें वही मिलता है Mercedes derived FM 2.6 CRDI engine जो कि आपको force की दूसरी vehicles में भी मिलता है और यह जो engine जैने वो produce करता है nearly 115 bhp of power and 350 newton meters of top जिस dealership में अभी हम है उसका नाम है MAPL force dealership जो की Noida में है और अगर आपको इस vehicle से related कोई भी query है test drive लेनी है booking करवानी है तो आपके screen पे एक number flash हो रहा होगा आप इस number पे contact करके इस vehicle की test drive भी ले सकते हैं और अगर आपको यह vehicle पसंद आता है तो booking भी करवा सकते हैं यहाँ पे आप फ्रीमेम नेस देख सकते हैं इसकी यहाँ पे आपको मिलते है LED DRLS का combination ओपर की साइट और अच्छी बात यह कि force ने आप पे projector headlamps का setup भी आपको दिया है इसके लाबग ग्रिल देखेंगे तो यहाँ पे honeycomb pattern में आपको grill देखने को मि option जो कि आप यहाँ पी देख सकते हैं इसमें आपको force ने wheel cover का option भी प्रोवाइट किया है और वियम से देख सकते हैं आपको नीचे की साइड आपको indicators मिलते हैं सबसे amazing चीज मुझे इसकी लगती है वह ऐसकी doors के opening यहाँ से मैंने open किया और यहाँ पे आप space देख सकते हैं का अंदर enter करना और headroom देख सकते हैं guys यहाँ पे आपको काफी amazing headroom देखने को मिल जाता है 13 seating यहाँ पे आपको मिल जाती है excluding driver यानि कि अगर हम driver को भी include कर देते हैं तो total इसमें आप 14 लोग बैठ के जा सकते हैं long journeys मैं आपको quickly इसकी पीछे वाली seat में जाके दिखाता हूं और आपको बताता हूं कि वहाँ पे आपको कैसा लग room देखने को मिलता है यहाँ पे आपको पहले तो दो seats दे दी गई है और इस side आपको एक single seating दी गई है सबसे पीछे वाली row में चलते हैं इसके तो यहाँ पे आपको चार seat total combined कर दी गई है और यहाँ पे जो लग room आपको मि आप देख सकते हैं इसके अलावा यहाँ पे आपको आम रेस्ट भी देखने को मिल जाते हैं अब मैं दिखाता हूं आपको driver का compartment driver का cockpit है जनरली जो आपको फोर्स की विकल्स में मिलता था उससे बैटर यहाँ आपको प्रीमेम नस देखने को मिलती है एसी के इवेंस यहाँ आपको मिल जाते हैं infotainment system भी यहाँ पर फोर्स प्रोवाइट कर रहा है और अच्छी बात है कि safety के लिए दो airbags आपको बदा दिया अब बदाता हूं मैं आपको reverse parking camera के बारे में यह मैंने से reverse mode पे लगाया और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत क्रिस्प आप यहाँ इ visibility में आपको किसी भी तरह की problem नहीं आईगी सब कुछ आपको physical buttons देखने को मिल जाते हैं इसके लावाँ यहाँ पर आपको five speed का manual transmission को मिल जाता है और ignition मैंने on कर देख सकते हैं यहाँ पर आप इसका instrument cluster देख सकते हैं M.I.D. आपको middle में मिल जाता है देखने को digital की form में और gear shift indicator भी यहाँ पर फोर्स ने provide किया है infotainment system यहाँ पर देख सकते हैं फोर्स ने यहाँ पर compact सा infotainment system provide किया है और touchscreen की form में आपको मिल जाता है इस response जोयस का वो decent है बहुत जादा अच्छा नहीं है still यहाँ पर इतना जादा working में आई है कि आप आराम से entertainment भी enjoy कर सकते हैं यहाँ पर जाते जाते हैं इसके रवगा इस lighting के buttons आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं यह मैंने button प्रेस किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं lights जो है cabin की वो on हो चुकी है यहाँ पर फोर्स ने दूसरी light रे भी इसमें provide किये कुछ यह मैंने button प्रेस किया blue color की lighting से आप आपको देखने को मिलते हैं जो कि generally night के समय लोग on करते हैं तो दोर को close कैसे करना है यह देख सकते हैं बहुत जाता cake walk कैसे close और open करना rear profile में चलते हैं कोई कि लिए और यहाँ पर देखते हैं आपको tail lamps जो है वहाँ आपको LED की form में आपको देदी गई है या फिर seat की नीचे भी आप यहाँ पर रख सकते हैं अपना luggage को window यह जो area है वो भी आपको यहाँ पर rear की side भी काफी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है इसके अलबागा जो आपका remaining luggage होगा वो आप यहाँ पर भी रख सकते हैं बागी floor देख सकते हैं काफी जादा है आ पर फोर्स ने इसे प्रोवाइड किया है यह था फोर्स की अरबीनिया का एक detail walk around वीडियो पसंद आती है तो make sure गाइस वीडियो को like करना ना बूले channel को subscribe करना ना बूले मिलते हैं आप से अगली वीडियो में thanks for watching